अभी यहाँ तो फ़िलहाल काफ़ी अच्छा लग रहा है। स्ट्रेस मुझे बहुत आता था लेकिन एकदम बंद हो गया है, क्योंकि ये जो पेन होते थे, हर्निया था मुझे पंद्रह साल पहले उसकी ऑपरेशन हो चुकी थी।
ऐसा एक गिल्ट बना रहता था अंदर हमेशा अपने को लेकर के। हाँ, ये बेटा किसी को भी हो सकता है, जिसके साथ ऐसी स्मृतियाँ चिपक जाती हैं वैसे ही बन जाता है बेटा आदमी।
प्रणाम गुरुजी, मैं महाराष्ट्र पुणे से आई हूँ। हम लोग चार लोग हैं डीएनए में, तो अभी तीन लोग आए हैं और मेरा लड़का घर पर ही है। सबसे ज़्यादा मुझे और मेरी बच्ची को तकलीफ़ है और लड़के से भी काफ़ी परेशानी है। हम तीनों के चलते हस्बैंड बहुत परेशान रहते हैं। तो अभी यहाँ तो फ़िलहाल काफ़ी अच्छा लग रहा है। स्ट्रेस मुझे बहुत आता था लेकिन एकदम बंद हो गया है, क्योंकि इतना लेवल में आता था कि मैं गिर जाऊंगी नीचे, ऐसा होता था। घर में तनाव काफ़ी रहता था इसलिए। और दूसरा एक और चीज़ का अनुभव मैंने किया है, मुझे जो पेन होते थे, हर्निया था मुझे पंद्रह साल पहले उसकी ऑपरेशन हो चुकी थी, फिर एक महीने के बाद ही तुरंत फिर से दूसरी
गलत सर्जरी हुई, वो सर्जरी गलत हुई आपकी हार्निया की, क्योंकि वो कोई
सर्जरी के पहले मुझे कुछ नहीं तकलीफ था।
वो कोई कष्ट ही नहीं था, गलत सर्जरी हुई आपकी, क्योंकि सारे कष्ट आपके सर्जरी के बाद शुरू हुए।
जी एकदम सही।
ये सारे रोग कष्ट थे आप लोगों के रोग कष्ट, नकारात्मक स्मृतियाँ सब, जितनी भी रोग की स्मृतियाँ सब नष्ट हुई, पढ़ लीजिए, इसीलिए आपके रोग गए।
हाँ जी एकदम सही है। वो लीवर का भी अभी मैंने हर्निया का ये कराया था सोनोग्राफी, और यूट्रस के लिए भी थोड़ा मोनोपॉज का प्रॉब्लम चल रहा था, तो उसमें निकला ये लीवर, फैटी लीवर। सही है गुरुजी, एकदम रेक्टम में भी हल्का सा अभी महसूस हो रहा है मुझे, पर यहाँ अभी मेरा पेट काफ़ी क्लियर हुआ, तीन दिन से कोई समस्या नहीं आई। सर दर्द तो एकदम गया गुरुजी, माइग्रेन था मुझे। मैं छः महीने से बहुत देख रही हूँ यूट्यूब और उसी से प्रभावित होकर मैं यहाँ आई हूँ। मुझे लगा कि मेरी समस्या इतनी है, उसका समाधान कहीं भी नहीं है और यहीं आके होगा कुछ। बच्चे से मैं इतना परेशान हूँ, ये लड़की मेरी सर बीस साल की है लेकिन बच्चे जैसी लगती है। अब प्रेयर करके इसने भी बहुत इसने भी बहुत अनुभव किया गुरुजी का, मार्क्स में इतना बढ़ोतरी हुआ।
ग्रोथ नहीं हुई, उस, उसका ग्रोथ ग्रोथ नहीं हुआ बेटा। इसको बहुत प्रॉब्लम बच्ची को है, लेकिन इसकी इसका सब प्रॉब्लम गया, आप में कोई कष्ट नहीं बचा।
आप देखिए बाकी सब आप देखिए बाकी
आप उठ बैठ के चल फिर के देख सकती हैं, कोई भी कष्ट आप में शेष नहीं।
देखी मैं गुरुजी, अभी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। खाली ये मोटापा जाए तो मैं उठने बैठने में काफ़ी आसान हो जाएगा। और
वो संकल्प वो संकल्प प्रार्थना करिएगा, उससे जाएगा। बेटा आप आओ।
करती हूँ गुरुजी। गुरुजी इसका बहुत
प्रणाम गुरुजी।
खुश रहो बेटा, कैसे हो?
हम अच्छे हैं, आप कैसे हैं?
एकदम अच्छा बेटा। आप अच्छा फील कर रहे हो?
बहुत अच्छा, बहुत एकदम शांत फील कर रही हूँ।
बिल्कुल एकदम शांति हो गई।
समस्या तो बस एक ही है।
अपने आप को बहुत दबा हुआ फील करती थी, अब खुला खुला फील कर रही हैं। हैं? ऐसा एक गिल्ट बना रहता था अंदर हमेशा अपने को लेकर के। हाँ, ये बेटा किसी को भी हो सकता है, जिसके साथ ऐसी स्मृतियाँ चिपक जाती हैं वैसे ही बन जाता है बेटा आदमी, है ना।
हाँ हाँ
हाँ, ये बाहरी स्मृतियों का अभी आपका शरीर खुल गया है और धीरे धीरे और खुलेगा, अभी आपकी ग्रोथ होगी अब ठीक से। हैं?
हाँ हाँ अच्छे से।
हाँ, आंखें बंद करो, आंखें बंद करो। ओम। सूक्ष्म शरीर बड़ा किया जाए और इस शरीर से बड़ा कर दिया जाए, तीन इंच। ओम शिव, स्थिर कर दिया जाए। पांच बार बोलो बेटा ओम नमः शिवाय, सक्रिय कर दिया जाए। आँख खोल लो और अपना बंधन खींचो पांच बार। अब आप चल के आओ, चल फिर के थोड़ा सा मूवमेंट करो और देखो अपने आप को फील करो, कैसा फील कर पा रहे हो अपने को। चलो फिरो, उठो बैठो, क्या फील कर रहे हो बताओ हमको पूरा, अब कैसा लग रहा है?
एकदम अच्छा फील कर रहे हैं अभी, एकदम न्यूट्रल।
<laughs> ठीक है बेटा, आप और अच्छे होते जाओगे, ठीक है। खूब खुश रहो, प्रसन्न रहो।
इसके दांत का
गुरुजी एक और एक था मेरा, अ, मेरे दांत का भी बहुत समस्या है। एक डेंटिस्ट को दिखाया तो डेंटिस्ट बोला कि रूट कैनल कैविटी कराओ, तो एक होम्योपैथी डॉक्टर को बताया तो वो बोलते कि आप ये आपको मत कराओ कि मतलब और कुछ हो जाएगा गड़बड़। इस इसलिए समस्या।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, नहीं नहीं कराना है, है ना। अच्छे डॉक्टर ने आपको सही सलाह दी उस डॉक्टर ने, होम्योपैथी वालों ने। दूसरा, आप जब लेपन करते जाएंगे सिर पर और नाभि पर, ये धीरे धीरे बेटा ब्रेन की समस्या है, दांतों की समस्या नहीं, ब्रेन की है, ठीक है। तो ये सब अपने आप धीरे धीरे ऑर्डर में आता जाएगा, ठीक है। खूब खुश रहो, खुश रहो। एक महाहवन करना है, वो संकल्प करके एक पर्ची ले लीजिए, तो बच्ची का अपना आप महाहवन संकल्प कर लें, ठीक है। खुश रहिए। एक निःशुल्क है दरबार का एक दिवसीय महाहवन है, वो कर लीजिए अपना और बेटी को संकल्प करके करिएगा।
गुरुजी मेरे बेटे के बारे में तीस साल का हो गया है, कुछ नहीं करता है, नशे की आदत है,
प्रार्थना और संकल्प, केवल प्रार्थना और संकल्प और अच्छा।
काम भी नहीं हो जाएगा उसका समस्या ना।
आप इतनी ख़राब थी, आप अच्छी हो गई तो वो तो आपसे बहुत कम ख़राब है। आपको इतने भयानक रोग थे, वो चले गए, उसको तो इतना नहीं है, है ना?
कुछ करता भी नहीं है खुद
केवल प्रार्थना संकल्प से अच्छे हो जाएंगे। खुश रहो। लेपन कराइएगा सिर पे, सूजन बहुत है।
के लिए ना ये महाराष्ट्र का नमकीन लाई हूँ गुरु जी।
Thank you बेटा, Thank you बेटा, खूब खुश रहिए, बहुत धन्यवाद। उस बच्चे का जो नशा करता है उसका संकल्प करिएगा जरूर ध्यान से, नशा छूटे। अच्छा, वो लेता है गलत नशा,
गुरु जी वो
गलत चीज़ें इंजेक्ट करता है बॉडी में,
उससे बहुत परेशान है मेरे हस्बैंड भी।
तो उसका संकल्प करिएगा, अच्छा, ताकि उसके कष्ट जाए। वो नहीं करेगा, आप करिएगा। खुश।